विश्वर अतनर डॉक्टर बाबा साहब आमबेडकर समारो समीती लोको पाइलट तथा गार्ड्स लॉबी मध्यरेल नागपुर की ओर से रेलवे स्टेशन पर काम करने वाले 50 कूली को एक माह का पूरा राशन बाटा गया इस मौके पर स्टेशन के निदेशक दिनेश नाग कुली एक ऐसा काम जो हर यात्रियों का बोज उठा कर दो पैसे कमा कर अपने जीवन अपने परिवार का गुजर बसर करते रहता है आए दिन कुलीों पे भूके मरने के नौबत आ पड़ी है कुली दिन रात काम करता है मगर कुली को जो मेहनत आना चाहिए वो बहुत कम मिल करता है ऐसे में भी उसमें भी समाधान व्यक्त करते वे कुली बड़ी तादाद में काम करते रहते हैं कोरोना वायरस को लेकर जब से देश में संचार बंदी लागू हुई है चाहिए बस्टेंड की बस हो एरपोर्ट का हवाई जाह जो या हो फिर रेल्वे स्टेशन की र समेती लोको पाइलट तथा गार्ट्स लॉबी मद्रेन नाखपूर की और से रेल्वे स्टेशन पर काम करने वाले पचास कुलियों को एक महा का पूरा राशन बाटा गया इस मोके पर स्टेशन निदेशक दिनेश नागदेवे तथा समस्त रेल करमचारी महुजूद थे लेकिन कोरोना वाइरस के चलते अब लोगोंने समार हो है जो पूरी तरह से बन कर दिये है ऐसे में जो कुछ कुली लोग है उन्हें और लोको पाइलेट है इनके और से आज यहां पर कुछ अनाज है यह अनाज बाटा जाने वाला है यहां पर तमाम पदा दिकारे अनदर में उसी से हमारे रेल्वे के जो चलने वाली मेल एकस्प्रेस, पैस Regional गाडिया आज बंद कर दी गई है जिसके वजह हमारे कुली के ऊपर उपासमार की पाडी आई है इसलिए उनको उपासमारी के पाडी के लिए मदद करने के लिए हम हर साल अपनी चोदा को हमने आगे किया और 14 को नहीं मनाएंगे उसी का पैसा और जो हमारे सांस्ता के पास में जो पैसा है उस पैसा से हम जो है कुली लोगों को एक मेने का राशन देने सोचा हमने परसु की दिन हमने इसकी ततकाली मीटिंग ली डारेक्टर नागदेय साब उन्होंने हमको सजेस किया ता कि मैरे यहां कुली के जो उपासमारी की पाड़ी चलने वाज हो रही है उसके लिए कुछ मदद करना चाहते क्या तो हमने हमारी मीटिंग लिया और मीटिंग में हमारे अद्देक्षा डीडी साकरे साब मिलीज मेश्वाम साब शाम शेंडे साब एस पी खंडेकर स कैसा महसुस कर रहे हो नातियो साब जिस प्रकार से आप जरौत बंदू को यह जो आप राशन बाट रहे हो यह तो हमारा ड्यूटी है कि हमारे स्टेशन में जो भी काम करते हैं चायो कंट्रक्चुर लेबर हो या हमारे लेबर हो कोई भुका न रहे इसके लिए मैंने संस् बढ़ा अच्छर रिस्पांस देके यह कारेगा है मैं संस्ता का धन्यवाद देता हूँ और हमारे भाईवन जो भी काम कर रहे हैं स्वस्तर है नापकुर का यह वह रेल्वेस्टेशन है जहां पाऊं रोखने के लिए जगों नहीं होती है और हवेशा आवा गर्मन रहती ह ऐसे में जब से कोरोना वाइरस जो हुआ है उसकी जनजागरती है रोख्थाम के लिए सरकार ने जो एक कड़े आदे जो दिये उसका पालन करती हुए लोग नजर आ रहे अब यात्री पूरे बन नहीं है साथी साथ में जो ट्रेने चलने वाली वो भी पूरी तरह से गया ऐसे में आप देख रहे हैं कि जो लोगों का जो यात्री रहते थे उनका बोज उठाने वाले यह वही कुली है जो हमेशा काम करते थे लेकिन आज उन्हें भी भुक्वे मरने की नवबत आ चुकी है ऐसे में ऐसे जरूत मंदों को इस तरह से यह जो यहां पैकेट डि पूरे देश को जो तमाम नागरी के उन्होंने एक साथ आके लड़ना होगा लेकिन उसके लिए हर किसी ने अपने घर रहना होगा कोई भी सड़क पे ना निकले एहतियाद बरते क्योंकि कोरोना वायरस यह वो वायरस है यह किसी जाती धर्मपंथा और वर्नों को देखके नहीं आता है यह जब भी अटेक करता है अपने आप में पूरी पावर के साथ अटेक करता है ऐसे में इसके बचाओ के लिए रोकताम के लिए हमें घर में रहना पड़ेगा और जो जरुरत मन लोग है उनको ऐसी संस्ता है राज्जा सरकार हो है या हो फिर केंद्र सरकार उ राज्जकुमार मोहड के साथ संजे मिरे इन बीसेन्यूस नाकपूर